Dear students, welcome again in the lecture series on chemical bonding. तो प्यारे बच्चों, आपका स्वागत है फिर से इस केमिकल बॉन्डिंग की लेक्चर सीरीज में, जहाँ पर हम stereochemistry and bonding in main group compounds को डिस्कस कर रहे थे और यहाँ स्पेशली हम डिस्कस कर रहे हैं अबाउट Walsh Diagram. इससे पहले हम लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं about A B two and A B three type of molecules. And in this lecture we will discuss about the Walsh diagrams of A B four molecules. तो ए बी फोर मॉलिक्यूल्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे और आप देखेंगे कि कैसे Walsh Diagram हेल्पफुल है in predicting the geometry of A B four type of molecules. Again the steps are same. Steps same रहेंगे बच्चों। तो हमें पहले ये सोचना है कि geometry of molecules which are having A B four, और यहाँ पर स्पेशली हम किसकी बात कर रहे हैं, AH4 की बात कर रहे हैं। तो जो AH4 मॉलिक्यूल होंगे उनकी ज्योमेट्री क्या हो सकती है, दो लिमिटिंग स्ट्रक्चर्स कौन से पॉसिबल है। तो दो लिमिटिंग स्ट्रक्चर्स कौन से पॉसिबल है, वन is tetrahedral, एक तो उसकी ज्योमेट्री हो सकती है टेट्राहेड्रल और दूसरी ज्योमेट्री कौन सी हो सकती है, स्क्वायर प्लेनर। और स्क्वायर प्लेनर में हम केवल वही ऑर्बिटल्स की बात करेंगे जो एस पी जहाँ पर जिनका कंट्रीब्यूशन होगा, क्योंकि स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री में S P three D S D S P two hybridization होता है, तो हम डी ऑर्बिटल को यहाँ पर कंसीडर नहीं करने वाले हैं। हम केवल आ, किसको, जो एस और पी ऑर्बिटल है उनको कंसीडर करेंगे। तो अगर हम टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री देखेंगे तो वो कैसी होगी, वो कुछ इस तरीके की होगी। ये ए है और जो एच एटम्स हैं they are tetrahedrally arranged, okay. और अगर हम ज्योमेट्री देखेंगे जो हमारे पास स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री है, तो वो ज्योमेट्री कैसी होगी, वो कुछ इस तरीके की होगी कि जो एच एटम्स हैं वो ए के चारों ओर स्क्वायर प्लेनर के कॉर्नर्स पर अरेंज्ड, स्क्वायर प्लेन के कॉर्नर्स पर अरेंज्ड होंगे। तो पहले हमें क्या पता करना है बच्चों, पहले हमें पता करना है कि वो दो ज्योमेट्री क्या होंगी जो कि पॉसिबल है for A H four type of molecule. जब हमें ये पता चल जाएगा तो अब हमें ये पता करना है कि now what will be the point group of these geometries. Geometry की अगर हम पॉइंट ग्रुप देखें तो टेट्राहेड्रल की जो पॉइंट ग्रुप है वो टी डी है और जो स्क्वायर प्लेनर है उसकी जो पॉइंट ग्रुप है वो है डी फोर एच। तो देखिए पहला स्टेप हमें ज्योमेट्री पता करनी है कि दोनों लिमिटिंग स्ट्रक्चर्स कौन से हैं। दूसरा स्टेप हमें पॉइंट ग्रुप पता करना है और जो हमें पता लग गया है कि जो टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री है उसका पॉइंट ग्रुप टेट्राहेड्रल है, टीडी है, और जो स्क्वायर प्लेनर है उसका जो पॉइंट ग्रुप है वो डी फोर एच है। तो जब हमें ये पॉइंट ग्रुप पता चल गए, अब हमें क्या करना है, अब हमें देखना है, एक तो हमें रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन के करेक्टर्स चाहिए। जो करेक्टर टेबल होगी उस करेक्टर टेबल को मैंने यहाँ पर नहीं दिखाया है, और यहाँ पर जो मैंने आपको दिखाया है वो है इररिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन। अगर चार एच हम देखें जो कि टेट्राहेड्रली अरेंज्ड हैं, तो जो, जो आप देखेंगे जो ऑपरेशंस होंगे टेट्राहेड्रल के वो होता है E, C three X S, C two X S, S and sigma. तो सिग्मा एस फोर है एंड सिग्मा डी है। ओके, तो आप ये देखेंगे जब हम उनके इररिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन देखेंगे तो हमें इस तरीके से मिलेंगे। और जब हम इसको कोरिलेट, जब हम इससे हम इररिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन को निकालेंगे तो वो क्या निकलेंगे, A one plus T two. किसको देखना है हमें, टेट्राहेड्रल की करेक्टर टेबल को देखना है, और टेट्राहेड्रल की करेक्टर टेबल की हेल्प से हम इस इररिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन को जब हल करेंगे, उसको जब उसको हम जब कैलकुलेट करेंगे तो हमें दो इररिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशंस मिलेंगे। वो क्या होंगे, A one plus T two. अब A one plus T two का मतलब क्या है, इसमें कितने हैं, चार ऑर्बिटल्स हैं। जो चार एच एटम्स हैं जो कि टेट्राहेड्रली अरेंज रहते हैं, वो चार एच के वन एस ऑर्बिटल पहले क्या होंगे, उनके बीच में क्या होगा, कॉम्बिनेशन होगा। वो क्या बनाएंगे, साल्क बनाएंगे, वो सिमेट्री एडॉप्टेड लीनियर कॉम्बिनेशन करेंगे और उसके बाद they will form two kind of orbitals, one is A one and another is T two. कैसे बनेंगे वो मैं आपको सिखा रही हूँ। सबसे पहले तो बच्चों हमें ये समझना है कि एक टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री को हम किस तरीके से शो करते हैं। एक टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री को शो करने के लिए हम उसको एक क्यूब से दिखाते हैं। ओके, इस क्यूब में अगर हम टेट्राहेड्रली एटम्स को अरेंज करें तो हम क्या करेंगे, ये जो आउटर एक, एक स्क्वायर देखिए ये है जिसको मैंने डार्क कर दिया, ओके, और दूसरे स्क्वायर को मैं दूसरे कलर से डार्क करती हूँ, दूसरा स्क्वायर अगर हमने ये मान लिया, ओके, ये दो स्क्वायर है। अब इन दोनों स्क्वायर के कॉर्नर्स ले लीजिए, ठीक है। अब देखिए इस स्क्वायर का मैं एक ये कॉर्नर ले रही हूँ और एक इसका जस्ट अपोजिट कॉर्नर ले रही हूँ। इस तरीके से फिट कर दिया हमने दो एटम्स, और जो नीचे वाला जो स्क्वायर है उसके जस्ट अपोजिट वाले जो कॉर्नर्स हैं उनको हमने ले लिया। देखिए ये जो स्क्वायर है इस स्क्वायर के मैंने एक ये कॉर्नर लिया, एक ठीक इसके सामने का जो कॉर्नर है उस पर दो एटम अरेंज कर दिए, और जो नीचे वाला जो स्क्वायर है उस स्क्वायर में जो इसके जस्ट अपोजिट साइड में जो कॉर्नर था उस पर और उसके अपोजिट साइड के कॉर्नर पर दो एटम फिक्स कर दिए।
अब ये जो ज्योमेट्री हमें मिलेगी, ये ज्योमेट्री क्या है देखिए बच्चों, अगर आप इस ज्योमेट्री को देखेंगे तो ये ज्योमेट्री है टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री। तो सबसे पहले हमें ये आना चाहिए कि एक टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री क्या है। टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री को हम किससे दिखाते हैं? क्यूब से दिखाते हैं। अब हमें ये देखना है कि ये चार क्या है, ये चार क्या है, एक एच एटम, दूसरे एच एटम का वन एस ऑर्बिटल, तीसरे का वन एस ऑर्बिटल और चौथे का वन एस ऑर्बिटल। तो आपको पता है कि सबसे पहले क्या होता है कि जो लिगेंड के ऑर्बिटल्स हैं वो आपस में क्या होते हैं, लीनियरली कंबाइन करते हैं, सिमेट्री अडॉप्टेड, और उसके बाद वो क्या बनाएंगे, ग्रुप ऑर्बिटल्स। अब आपने देखा कितने तरीके के ग्रुप ऑर्बिटल्स बनेंगे, दो तरीके के, A one plus T two, जो कि हमने irreducible representation and reducible representation के करेक्टर्स से कैलकुलेट किया है। तो ये जब हम कैलकुलेट करेंगे, ये आपने, आप इसको, इसको आपको कैलकुलेट करने के लिए आपको देखना पड़ेगा कि Walsh diagram of A H two molecule में मैंने आपको कंप्लीटली समझाया है, तो उसका, आ, उसको हमने शॉर्ट में यहाँ पर लिखा है, आप कैलकुलेट करके देख सकते हैं करेक्टर टेबल रख के टेट्राहेड्रल की और इररिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन से केवल ये ही दो, आ, साल्क्स यानी जो लीनियर कॉम्बिनेशन पॉसिबल है ये दो है। अब हमें देखना है ये कौन-कौन से इस तरीके के कॉम्बिनेशन है। तो हम क्या बनाएंगे, देखिए हम एक क्यूब बनाएंगे और इस क्यूब में अब बच्चों सोचिए आप, जो सेंट्रल एटम होगा उस सेंट्रल एटम के पास कौन-कौन से ऑर्बिटल है, एस है, ठीक है, एस ऑर्बिटल है। एक कौन सा ऑर्बिटल है, ये ऑर्बिटल है, मान लीजिए ये पी जेड ऑर्बिटल है। एक ये ऑर्बिटल है, मान लीजिए ये पी वाई ऑर्बिटल है, और एक ऑर्बिटल ये देखिए एक आगे पीछे ऑर्बिटल है, ये मान लीजिए ये पी एक्स है। तो अगर हम इन ऑर्बिटल्स को इस तरीके से दिखाएं, इसका वेव रिप्रेजेंटेशन करें, तो एस ऑर्बिटल हमने पॉजिटिव लोब ऐसे दिखा दिया, हमने ये पी जेड ऑर्बिटल का पॉजिटिव ओवरलैप दिखा दिया, हमने ये पी वाई ऑर्बिटल का पॉजिटिव ओवरलैप दिखा दिया, पॉजिटिव लोब दिखा दिया, और हमने ये पी वाई का पॉजिटिव ओवरलैप जो लोब है वो दिखा दिया। तो इस तरीके से पहले हमने ये देखे सेंट्रल एटम के जो ऑर्बिटल्स हैं वो ये पॉसिबल है। अब हमें क्या देखना है कि कौन से ऐसे कॉम्बिनेशंस पॉसिबल हैं। अब देखिए ये जो कॉम्बिनेशन, केवल इसमें चार एटम है बच्चों, चार एटम को पहले हम अरेंज कर लें। वो चार एटम्स क्या क्या हैं, देखिए हम इसको पहले अरेंज कर देते हैं। वो एटम एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक ये है और एक ये है। अब देखिए अगर एक एस इसके बीच में आ जाए, अगर एक एस इसके बीच में आ जाए तो इसके लिए किस तरीके का कॉम्बिनेशन चाहिए? इसके लिए जो कॉम्बिनेशन चाहिए वो इस तरीके का चाहिए कि ये जो लोब्स हैं ये सारे के सारे क्या हों, इस तरीके से कंबाइन करें कि ये सारे के सारे क्या हों, पॉजिटिव हों। अभी आप देखेंगे किस तरीके से मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेगा। तो ये एक जो ऑर्बिटल, जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, जो, जो ग्रुप ऑर्बिटल बना, ये क्या है, ग्रुप ऑर्बिटल। जो चार जो एच एटम थे उन्होंने लीनियरली कंबाइन करके ग्रुप ऑर्बिटल बनाया और इसको हम कहते हैं ए वन। देखिए ए वन हमने बना दिया, ये क्या है ए वन। टी टू का मतलब है तीन होंगे जिनकी सिमेट्री एक सी होगी, जो एक से होंगे यानी ट्रिपली डिजनरेट। ए का मतलब सिंगली डिजनरेट, तो एक ही ऑर्बिटल होगा जिसका नाम हमने ए वन दिया, और टी टू का मतलब ट्रिपली डिजनरेट, इसका मतलब तीन ऐसे ऑर्बिटल होंगे जिनकी एनर्जी बराबर होगी, ऐसे ग्रुप ऑर्बिटल बनेंगे। तो देखें किस तरीके के ग्रुप ऑर्बिटल बनेंगे। ये हम यहाँ पर तीन क्यूब बनाते हैं, ओके, तो तीन क्यूब हम बना रहे हैं क्योंकि ट्रिपली डिजनरेट ऑर्बिटल बनने वाले हैं। अब ये जो ट्रिपली डिजनरेट ऑर्बिटल है इनको किसके साथ ओवरलैप करना है, इनको ओवरलैप किसके साथ करना है बच्चों आप देखिए। तो अब पहले हम इसमें एटम अरेंज कर देते हैं, ये है एक और दूसरा एटम ये है, एक एटम ये है, ठीक है। ये, ये एटम्स हम अरेंज कर देते हैं पहले ताकि हमारे लिए आसानी हो जाए। ये हमने अरेंज कर दिया, ओके। अब ये तीन ऑर्बिटल हैं, अब हमें देखना है कि और कौन से ग्रुप ऑर्बिटल फॉर्म हो सकते हैं। आप इस ऑर्बिटल को देखिए, पी जेड ऑर्बिटल को। पी जेड ऑर्बिटल को अगर हम यहाँ पर रख दें तो इसका जो अबव लोब है वो रेड है, यानी ये इन वाले जो हाइड्रोजन के जो वन एस ऑर्बिटल है, इन वाले ऑर्बिटल के लोब कैसे होने चाहिए, पॉजिटिव, क्योंकि इसका अपर पार्ट कैसा है, पॉजिटिव। अभी आप देखेंगे कैसे हम फिक्स करेंगे। तो इसका मतलब है कि एक ग्रुप ऑर्बिटल इस तरीके का होना चाहिए कि जो ऊपर के जो दो एटम्स हैं, देखिए ऊपर का स्क्वायर है, ये पॉजिटिव हो और नीचे वाले नेगेटिव हो, जिससे कि ये वाला ऑर्बिटल यहाँ पर सिमेट्री मैच कर जाए। अभी आप देखेंगे। अब आप इस ऑर्बिटल को देखिए, इस ऑर्बिटल में क्या चाहिए कि जो इधर की साइड के जो लोब्स हैं वो पॉजिटिव होने चाहिए और इधर के साइड के जो लोब्स हैं वो नेगेटिव होने चाहिए। तो मैं इसको अगर इस तरीके से दिखाऊं, ये ग्रुप ऑर्बिटल जिसमें कि इधर के लोब्स तो पॉजिटिव हो, इधर के लोब्स क्या है, नेगेटिव है, तो एक ऐसा ग्रुप ऑर्बिटल बन गया जो कि इसके साथ सिमेट्री मैच करेगा। और अगर मैं इसको देखूं तो यहाँ पर जो पीछे का लोब है वो क्या है, पॉजिटिव है। इसका मतलब ये जो पीछे के जो ऑर्बिटल हैं they should be positive, ये पॉजिटिव होने चाहिए, तभी क्या होगा, ओवरलैपिंग होगी। तो ये कैसे दिखाया मैंने, देखिए ये जो स्क्वायर है इस पर दो जो एटम आ रहे हैं वो रेड है, यहाँ पर जो ऊपर का स्क्वायर है उस पर जो दो एटम आ रहे हैं वो रेड है, और इसमें जो पीछे का स्क्वायर है इस पर जो दो एटम आ रहे हैं वो रेड आ रहे हैं, क्योंकि ये पीछे का जो पोर्शन है इसका वो रेड है। तो अब इनकी सिमेट्री मैचिंग आसानी से होगी। इनको हम और कैसे दिखा सकते हैं बच्चों, यही है, इसको हम इस तरीके से दिखा सकते हैं कि ये देखिए ये ग्रुप ऑर्बिटल है, ये ग्रुप ऑर्बिटल है, ये देखिए टेट्राहेड्रली अरेंज्ड हो गए ये एटम्स, ये देखिए, ओके। तो ये ग्रुप ऑर्बिटल है जो कि बनते हैं और ये तीन है, तीनों में आप देख रहे हैं दो लोब पॉजिटिव है, दो लोब नेगेटिव है, तो ये तीनों की एनर्जी क्या होगी, बराबर होगी। जब इन तीनों की एनर्जी बराबर होगी तो इसको हम क्या कहेंगे, टी टू।
टी का मतलब है कि ये ट्रिपली डीजनरेट है और टू का मतलब है कि अगर हम इसमें कोई प्लेन डालें तो वो उसके लिए एंटी सिमेट्रिक होगा। तो ये टी टू का मतलब है। तो ये ट्रिपली डीजनरेट है, इसका मतलब चार ग्रुप ऑर्बिटल बनेंगे, एक ये होगा, तीन ये होंगे, इन तीनों की एनर्जी बराबर होगी, इसलिए इनको टी टी टू कहा और इसको ए वन कहा। अब क्या होगा कि ये जो सेंट्रल एटम के ऑर्बिटल्स हैं, they will search for the group orbitals having the same symmetry. तो ये इसके साथ मिलके क्या बनाएंगे, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाएंगे। अब देखिए मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल कैसे बनेगा। अब मैं फिक्स कर रही हूँ, ये थे एलजीओज और ये थे सेंट्रल एटम के ऑर्बिटल। अब मैं अगर इस ग्रुप ऑर्बिटल में बच्चों इस तरीके से ये आ, ये क्या रख दूं मैं, देखिए ये सेंट्रल एटम का ऑर्बिटल रख दिया। तो अब देखिए पॉजिटिव, ये क्या है, ये सेंटर में क्या है, ये मेटल का ऑर्बिटल है। तो ये देखिए ये क्या बन गया, ये पॉजिटिव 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 ओवरलैप बन गया। तो ये कैसा ऑर्बिटल है, ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन गया। और अगर मुझे एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल दिखाना है तो मैं क्या करूं कि ये ये वाला वो ऑर्बिटल है जो कि ये ये नेगेटिव है, एस ऑर्बिटल में भी पॉजिटिव और में भी नेगेटिव। तो अब देखिए जो ओवरलैपिंग हो गई वो क्या हो गई, नेगेटिव पॉजिटिव हो गई। तो अब ये ऑर्बिटल क्या हो गया, now this orbital is anti bonding molecular orbital. तो पहले वाला जो ऑर्बिटल दिखाया था मैंने, जब ये रेड था तो ये बॉन्डिंग था, और जब ये पॉजिटिव नेगेटिव ओवरलैप हो रहा है तो ये एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। तो ये किसके साथ सिमेट्री मैच है, एस ऑर्बिटल के साथ। अब दूसरा ऑर्बिटल हम देखेंगे कि ये जो पीजेड ऑर्बिटल है, ये देखिए अगर मैं इसको यहाँ पर फिक्स कर दूं बच्चों, यहाँ पर, ठीक है, तो अब इसका लोब मैं दिखाऊं, ये जो लोब है ये क्या है, रेड है। अब आप ये देखिए कि जो इसमें ओवरलैप होगा पॉजिटिव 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 पॉजिटिव, और ये देखिए नेगेटिव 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 नेगेटिव। तो इस तरीके से ये सिमेट्री मैच होती है इस पीजेड ऑर्बिटल के साथ, जिससे कि ये जो ऑर्बिटल बना ये क्या बना, बॉन्डिंग ऑर्बिटल। और अगर मैं इसको एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल दिखाना चाहूँ तो एंटी बॉन्डिंग क्या होगा, मैं इसको नेगेटिव बना दूं और ये जो नीचे का लोब है अगर मैं इसको पॉजिटिव दिखा दूं, तो अब आप देखिए negative positive negative positive overlap, positive negative negative positive negative overlap. अब क्या बन गया, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। भाई देखिए चार ये हैं और चार ये हैं, तो चारों जब एक दूसरे के साथ कंबाइन करेंगे तो आठ नए ऑर्बिटल बनेंगे। चार तो होंगे बॉन्डिंग ऑर्बिटल और चार होंगे anti bonding molecular orbital. Okay, अब देखें इस ऑर्बिटल को, अगर मैं इस ऑर्बिटल की बात करूं तो ये ऑर्बिटल किस तरीके से, देखिए यहाँ पर मैं इसको फिक्स कर दूं बच्चों, ये देखिए अब मैं इसका जो है ये ये पॉजिटिव लोब दिखा दूं तो ये जो पॉजिटिव लोब है ये देखिए positive positive overlap, positive positive overlap, negative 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 overlap.
कैसा ऑर्बिटल बन गया, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। और अगर मैं इसका एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनाऊं तो मैं क्या करूं, इस लोब को तो मैं कर दूं पॉजिटिव और ये जो रेड लोब था इसको मैं कर दूं नेगेटिव लोब। अब देखिए positive negative positive negative overlap, positive negative positive negative overlap. अब ये क्या बन गया, anti bonding molecular orbital. Likewise अब इस ऑर्बिटल को अगर हम देखें तो यहाँ पर हम इस तरीके का ऑर्बिटल अगर रख दें, देखिए ये वाला ऑर्बिटल, तो आप देखेंगे कि अगर मैं इस तरीके से दिखाऊं तो ये देखिए ये पॉजिटिव नेगेटिव, ये ऑर्बिटल का एक लोब हमारी ओर है, एक लोब पीछे की ओर है, तो ये positive positive overlap, positive positive overlap, negative negative overlap, negative negative overlap, ये इस तरीके से आगे पीछे है। ओके, और अगर मैं इस लोब को व्हाइट कर दूं और इसको रेड कर दूं तो फिर ये एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बन जाएगा। इस तरीके से आप देखेंगे टोटल आठ मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे in case of tetrahedral molecule. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपको मैंने दिखाए हैं, ये ए वन है, ए वन में आप देख रहे हैं सारे लोब्स रेड हैं, लेकिन टी टू में क्या है कि एक में देखिए अपर पार्ट रेड है, यहाँ पर साइड वाला पार्ट रेड है, और यहाँ पर ये जो पीछे के जो, जो लोब्स हैं वन एच के, वन एस के, वो पॉजिटिव है। तो इन तीनों की एनर्जी बराबर है क्योंकि दो दो लोब क्या है पॉजिटिव, दो दो लोब क्या है नेगेटिव। अब हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल मैंने जो आपको अभी बना के दिखाया वो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है कि अगर मैं यहाँ पर देखूँ ये पॉजिटिव पॉजिटिव ओवरलैप है तो ये बॉन्डिंग ऑर्बिटल है। अब देखिए ये पॉजिटिव पॉजिटिव ओवरलैप है तो ये एक, दूसरा और तीसरा, ये तीनों की एनर्जी क्या होगी, बराबर होगी, तो ये बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। ये ए वन है। अब देखिए एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल आप ऐसे भी दिखा सकते हैं कि ये इनको हमने जो है वो एक सा हम दिखा सकते हैं, चाहे तो हम इसको व्हाइट दिखा दें और इसको हम इस तरीके से चेंज कर सकते हैं। ओके, अगर आपको कोई कंफ्यूजन है तो मैं इसको इस तरीके से भी कर सकती हूँ कि ये तो व्हाइट है बच्चों, ओके, और ये जो लोब्स थे ये क्या थे, रेड थे। ये और आसान आपके लिए हो जाएगा कि हमने ग्रुप ऑर्बिटल्स को तो वही रहने दिया, ओके, ये देखिए, और लेकिन हमने क्या चेंज किया, हमने चेंज किया। अब मैं इनको रेड रहने दूं, ओके, देखिए मेरे को वैसे ही मैं और डायग्राम बना रही हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। ये वाले हमने पहले की तरह ही दिखा दिए, बिल्कुल इसकी तरह हमने ये दिखा दिया, लेकिन ये जो लोब है इसको मैं नेगेटिव कर दूं और जो ये लोब है इसको मैं क्या कर दूं, पॉजिटिव कर दूं। तो अब ये क्या बन गया, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। ऐसे ही मैं क्या करूं, इस लोब को तो मैं कर दूं पॉजिटिव लोब, ओके, और इस दूसरे लोब को मैं कर दूं नेगेटिव लोब। तो अब देखिए ये हो गया, और साथ में मैं क्या करूं कि इनको कर दूं नेगेटिव जो कि ये पहले थे, और इसको कर दूं मैं पॉजिटिव। ओके, ये किसी भी तरीके से हम दिखा सकते हैं, दिखाने का तरीका है। ऐसे ही आप देखिए मैं इसको पॉजिटिव कर दूं, ओके, जो आगे का लोब है, और जो पीछे का लोब है मैं उसको कर दूं नेगेटिव। ओके, क्लियर हो रहा होगा आपको, ये नेगेटिव हो गया। अब आप देखिए कि ये जो लोब्स थे इनको मैं कर दूं फिर से पॉजिटिव, नेगेटिव और जो पीछे के लोब्स थे उनको मैं कर दूं नेगेटिव। अब आपको केवल ये दिख रहा होगा कि ये जो ग्रुप ऑर्बिटल है वो बिल्कुल एक से हो गए, केवल किसकी लोब्स में चेंज कर दिया हमने, सेंट्रल एटम की। यहाँ पर नेगेटिव पार्ट था, यहाँ पर पॉजिटिव पार्ट है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं there are eight molecular orbitals, four are bonding, four are anti bonding. ये ए वन है, ये टी टू है, ये ए वन है, ये टी टू है। केवल वन टू थ्री क्यों लिखा है हमने, क्योंकि ये पहला ए वन है, ये दूसरा ए वन है, इसलिए हमने टू ए वन लिखा। इस तरीके से हमने टेट्राहेड्रल के जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स थे उनकी एनर्जी के हिसाब से उनको क्या कर दिया, आ, हमने अरेंज कर दिया। Okay, now the second type of molecular geometry is square planar. तो स्क्वायर प्लेनर का हमें क्या चाहिए, करेक्टर टेबल चाहिए। और हमें क्या चाहिए, ये हमें चाहिए कि symmetries of four H salts in A H square planar molecule. तो हमें ये जब हम हल करते हैं रिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन को, इस इररिड्यूसिबल रिप्रेजेंटेशन के साथ जब हम इसको सॉल्यूशन इसका करेंगे तो हमें इररिड्यूसिबल जो रिप्रेजेंटेशन मिलता है वो मिलता है A one G, B one G, E U. Again we get four group orbitals. फिर से हमें चार ग्रुप ऑर्बिटल मिलते हैं, क्योंकि स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री आप जानते हैं, स्क्वायर प्लेनर में इस तरीके से जो वन एस ऑर्बिटल है वो अरेंज होते हैं। तो एक जो ग्रुप ऑर्बिटल है वो क्या है, ए वन जी। अब आपको पता है, मैंने आपको पहले भी बताया है कि जहां पर सिग्मा एच इन्वॉल्व होता है वहां पर जी का यूज हो जाता है, जी या यू का यूज। तो यहाँ पर आप देखिए कि ये जी है, जी क्यों है, क्योंकि हम यहाँ से यहाँ जाएं या यहाँ से यहाँ जाएं, पॉजिटिव से पॉजिटिव और नेगेटिव से नेगेटिव की ओर जा रहे हैं। सिंगल ऑर्बिटल है बी, और इसमें क्या है, एक्सिस ऑफ सिमेट्री भी है। अगर मैं इसको सी फोर से रोटेट करूं तो ये यहाँ आ जाएगा, ये यहाँ आ जाएगा, it will looks like जैसा कि ये अभी है ऐसा ही ये दिखाई देगा। बी वन जी, अब ये ऑर्बिटल आप देखिए इसमें क्या है, दो नेगेटिव लोब्स हैं और दो क्या है, पॉजिटिव लोब्स हैं। अगर मैं इसको 90 डिग्री से यानी सी फोर एक्सेस लगाऊं तो ये यहाँ आ जाएगा, यानी ये पॉजिटिव लोब हो जाएगा और ये वाला लोब नेगेटिव हो जाएगा। तो इसमें एक्सिस ऑफ सिमेट्री नहीं है, इसलिए ये बी है, सिंगल है, ओके। और इसको अगर हम कट करेंगे तो हमें दो इक्वल पार्ट दिखाई देंगे जो कि मिरर इमेज होंगे, इसलिए इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री है। तो ये वन है और ये जी रेड है, क्योंकि अगर हम यहाँ सेंटर ऑफ इन्वर्जन इसमें है, अगर हम यहाँ से यहाँ जाएंगे तो हम पॉजिटिव टू पॉजिटिव लोब जा रहे हैं, इसलिए इसका नाम क्या है, बी वन जी है। इन ऑर्बिटल्स को अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर एक पॉजिटिव लोब है, एक नेगेटिव लोब है। अगर मैं इसको रोटेट करूंगी, अब दो, दोनों की एनर्जी क्या है, बराबर है, दोनों में एक एक लोब पॉजिटिव है, एक एक लोब नेगेटिव है। तो अगर हम इनको देखें, इनको हमने ई कहा क्योंकि डबली डीजनरेट है, यू इसलिए है क्योंकि अगर हम यहाँ से यहाँ जाएंगे तो आप देखेंगे कि जो लोब्स के जो वेव साइन है वो चेंज हो रहे हैं। तो ऐसे ऑर्बिटल्स को हम अनजीरेड ऑर्बिटल्स कहते हैं, इसलिए इसको हम ए वन जी कह रहे हैं, बी वन जी कह रहे हैं, ई यू कह रहे हैं। मतलब कि अगर स्क्वायर प्लेनर मॉलिक्यूल है तो जो चार एच हैं वो लीनियरली कंबाइन होंगे and they will form four ऑर्बिटल्स। तो वो चार ग्रुप ऑर्बिटल्स का formation करेंगे। अब देखिए हमें पता चल चुका है बच्चों, जब चार ग्रुप ऑर्बिटल बन जाएंगे तो ये ग्रुप ऑर्बिटल किसके साथ मैच करेंगे। ये जो ग्रुप ऑर्बिटल था, ये देखिए आप, फिर से मैं आपको दिखा रही हूँ, ये जो ग्रुप ऑर्बिटल था, ये ग्रुप ऑर्बिटल किसके साथ मैच कर रहा था। अगर मैं यहाँ पर इस तरीके से एक ऑर्बिटल रख दूं तो ये देखिए, ये देखिए, ये अगर मैंने सेंट्रल एटम रख दिया, ये सेंट्रल एटम है, ए, ए का एस ऑर्बिटल है, तो ये क्या बन गया, एक बॉन्डिंग ऑर्बिटल। अगर मैं यहाँ पर नेगेटिव लोब दिखा दूं तो वो क्या बन जाएगा, anti bonding molecular orbital. Okay, अब आप इसको देखिए, यहाँ पर अगर मैं कैसा ऑर्बिटल रखूं बच्चों, बना के ही दिखाती हूँ कि अगर मैं ये कहूँ कि ये स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री के जो ग्रुप ऑर्बिटल्स थे वो इस तरीके से थे, तो इस ग्रुप ऑर्बिटल से दो तरीके के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल बनेंगे, एक बॉन्डिंग होगा, एक एंटी बॉन्डिंग बनेगा। तो अब हम जानते हैं जो सेंट्रल एटम है उसमें एक एस ऑर्बिटल है, एक ये ऑर्बिटल है, एक पी वाई है और एक क्या है, पी एक्स ऑर्बिटल है। तो ये ऑर्बिटल्स पहले हमने बना दिए हैं। देखिए ये ऑर्बिटल है, then, अ, ये ऑर्बिटल है, then ये ऑर्बिटल हमने बनाया। ओके, अब हमारे पास एक ऑर्बिटल क्या है, ये एस ऑर्बिटल, ये एस है, ये पी ऑर्बिटल्स हैं। अब यहाँ पर हम फिक्स कर दें इस ऑर्बिटल को, ये ग्रुप ऑर्बिटल के साथ ओवरलैप कर रहा है, तो ये देखिए this is the bonding molecular orbital, ये क्या बन गया, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। और ये जो ऑर्बिटल है ये क्या बन गया, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो ये क्या है, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और ये है बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। ठीक है, अब हम लेते हैं दूसरे, अ, जो ग्रुप ऑर्बिटल है, एक ग्रुप ऑर्बिटल हमने ये देखा, ओके, तो एक तो ग्रुप ऑर्बिटल ये है, सॉरी इसमें हम रेड से दिखाते हैं, एक ग्रुप ऑर्बिटल ये है और इसका दूसरा लोब क्या है, नेगेटिव है, ओके, और दूसरा ग्रुप ऑर्बिटल इस तरीके से हम शो कर सकते हैं कि ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। ओके, तो ये दो ग्रुप ऑर्बिटल अगर हम देखें ये किन के साथ ओवरलैप कर सकते हैं, तो देखिए इस ऑर्बिटल को अगर मैं लूं, इसके अगर मैं इसके लोब को पलट दूं, तो यहाँ पर अगर मैं इसको फिक्स कर दूं तो ये कैसे फिक्स हो जाएगा, देखिए ये ऑर्बिटल, this orbital, और इसको मैं ये रेड दिखा दूं, ओके, और ये भी रेड है, तो ये देखिए पॉजिटिव पॉजिटिव ओवरलैप, तो ये क्या हो गया, this is bonding molecular orbital. Okay, और इसी को अगर मैं एंटी बॉन्डिंग दिखाना चाहूँ तो मैं इस तरीके से दिखा सकती हूँ, ये देखिए ये हमने दिखाया, और एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल का मतलब कि इस तरीके से ओवरलैपिंग हो रही है। So this is anti bonding molecular orbital, तो ये इसके साथ ओवरलैप कर सकता है। अब ये तीसरी सिचुएशन देखिए, तो इसके साथ ये ओवरलैप कर सकता है, देख लीजिए आप, इसके साथ आसानी से ओवरलैप कर सकता है। कैसे कर सकता है, देखिए मैं यहाँ पर ये ऑर्बिटल बना दूं और इसका पॉजिटिव लोब अगर मैं दिखाऊं तो देखिए ये जो ओवरलैपिंग हो रही है ये हो रही है पॉजिटिव पॉजिटिव ओवरलैपिंग। ओके, इसी का अगर मुझे एंटी बॉन्डिंग दिखाना है तो एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल मैं इस तरीके से दिखाऊंगी, ये देखिए।
और यहाँ पर मैं कलर दिखा सकती हूँ कि ये पॉजिटिव है तो ये पॉजिटिव ओवरलैप। तो ये क्या है, this is bonding molecular orbital and this is anti bonding molecular orbital. अब आप इसको देखिए, एक हमारे पास जो ऑर्बिटल है, एक और बचा है, वो इस तरीके का ऑर्बिटल है। ओके, ऑर्बिटल है, जो ग्रुप ऑर्बिटल बचा है वो इस तरीके का है, और इस तरीके के ऑर्बिटल को अगर आप देखेंगे तो अब एक पी ऑर्बिटल बचा है जिसने ओवरलैप नहीं किया है, वो पी ऑर्बिटल कौन सा है, ये है। अगर हम इसको यहाँ पर फिक्स कर दें बच्चों, इसको आपको मैं फिक्स करके भी दिखाती हूँ। अगर मैं इसको यहाँ पर फिक्स कर दूं तो क्या ये ओवरलैपिंग हो पाएगी? दोनों की सिमेट्री मैच है, इन दोनों की सिमेट्री मैच है नहीं, तो ये ओवरलैपिंग पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब है कि ये जो ऑर्बिटल है ये क्या रहेगा, नॉन बॉन्डिंग, और जो ग्रुप ऑर्बिटल है वो भी नॉन बॉन्डिंग रहेगा। तो इस तरीके से आप देखेंगे छह मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, एक नॉन बॉन्डिंग पी ऑर्बिटल और एक नॉन बॉन्डिंग ग्रुप ऑर्बिटल यहाँ पर रहेगा। इनको हम एनर्जी के बढ़ते हुए क्रम में रखेंगे और हमको इस तरीके के मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल मिलेंगे कि ये बॉन्डिंग है, देन दो बॉन्डिंग, इनको हमने ई यू कहा, देन ए यू है, ये वो ऑर्बिटल है जो बॉन्डिंग नहीं कर पा रहा है, ये वो ग्रुप ऑर्बिटल है जो बॉन्डिंग नहीं कर पा रहा है, और इन्हीं के ये तीन मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल हैं। तो इस तरीके से हमने स्क्वायर प्लेनर को अरेंज कर दिया और टेट्राहेड्रल को हमने अरेंज किया। और अब हम इनका क्या बनाएंगे, इनका हम डायग्राम बनाएंगे, Walsh Diagram. हम क्या करेंगे, एक साइड हमने क्या अरेंज किया बच्चों, हमने अरेंज किया टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री, और इस टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री के जो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स हैं उनको हमने एनर्जी के हिसाब से अरेंज किया है। और ये क्या है, स्क्वायर प्लेनर, और राइट साइड में हमने स्क्वायर प्लेनर रख लिया। आप चाहे तो किसी भी साइड कोई भी रख सकते हैं क्योंकि हमें इनके मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल्स में कोरिलेशन करना है। ओके, तो अब आप देखिए कि अगर मैं एनर्जी देखूं टेट्राहेड्रल की और यहाँ पर मैं एनर्जी देखूं तो यहाँ पर जो ओवरलैप है वो इफेक्टिव ओवरलैप होता है, इसलिए इसकी एनर्जी कम होती है और टेट्राहेड्रल में ये एनर्जी अधिक होती है। तो अगर मैं कोरिलेट करूंगी तो टेट्राहेड्रल की एनर्जी अधिक है और जो, जो स्क्वायर प्लेनर है उसकी एनर्जी कम है। अब अगर हम देखेंगे ये जो, जो, जो तीन ऑर्बिटल, अ, बॉन्डिंग कर पा रहे थे टेट्राहेड्रल में, वो सारे के सारे यहाँ पर बॉन्डिंग नहीं करते हैं। ये ऑर्बिटल नॉन बॉन्डिंग रहता है और ये ऑर्बिटल बॉन्डिंग कर पाते हैं जिनकी एनर्जी कम होती है। तो यहाँ के जो तीन ऑर्बिटल थे वो दो ग्रुप्स में डिवाइड हो जाते हैं, दो जिनकी एनर्जी एक सी होती है उनको हम ई यू कहते हैं, और एक जो कि बॉन्डिंग नहीं कर रहा, देखिए अगर ये बॉन्डिंग करता तो इसकी एनर्जी कम हो जाती। इसका मतलब है कि यहाँ जो ऑर्बिटल ये है जो बॉन्डिंग कर रहा है और जो नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर एनर्जी क्या होगी, बढ़ जाएगी, और ये जो, जो बॉन्डिंग की एनर्जी है ये क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं बच्चों, हम इसको, जो अरेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू दी the molecular orbitals and then we can correlate the molecular orbitals energy of square planar and tetrahedral complexes. Diagram से ज्योमेट्री कैसे पता चलेगी? अब हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन्स की फीलिंग करेंगे। तो अगर अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं, वन है मान लीजिए। अगर वैलेंस इलेक्ट्रॉन वन है तो कहाँ आएगा, यहाँ पर आएगा। तो अगर वन इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ ऐड कर दिया। अब देखिए किसके एच ओ एम ओ की एनर्जी कम है, स्क्वायर प्लेनर की। तो अगर ए बी मॉलिक्यूल में वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक होगा तो कैसी ज्योमेट्री होगी, स्क्वायर प्लेनर। अब मैं अगर दूसरा इलेक्ट्रॉन ऐड कर दूं, ओके, अगर मैं दूसरा इलेक्ट्रॉन ऐड कर दूं तो अब भी किसकी एनर्जी कम है, स्क्वायर प्लेनर की। तो दो इलेक्ट्रॉन सिस्टम अगर होगा तो कैसा शेप होगा, उसका स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री होगी। अब अगर मैं ये वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स को तीन कर दूं तो तीन किस तरीके से फिल होंगे, या तो यहाँ होगा या यहाँ होगा। किसकी एनर्जी कम है बच्चों, स्क्वायर प्लेनर कॉम्प्लेक्स की, इसलिए कैसी ज्योमेट्री होगी, स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री होगी। अगर मैं फोर्थ इलेक्ट्रॉन ऐड करूं, अगेन एनर्जी किसकी कम है, स्क्वायर प्लेनर की, यानी फोर इलेक्ट्रॉन में भी इसका स्क्वायर प्लेनर शेप होगा। अगर मैं नेक्स्ट फिफ्थ इलेक्ट्रॉन ऐड करूं तो भी आप देखिए स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री होगी, और अगर मैं सिक्स्थ इलेक्ट्रॉन ऐड करूं तो अगेन स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री होगी। ओके, तो इस तरीके से आप देखेंगे अगर electron one two three four five six, six electrons अगर किसी AH4 सिस्टम में है तो उसकी ज्योमेट्री कैसी होगी, स्क्वायर प्लेनर। लेकिन अगर नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन इसमें मैं ऐड करूं तो वो कहाँ ऐड होगा, इस ऑर्बिटल में, यानी सेवन इलेक्ट्रॉन अगर ऐड करूं तो किसके एच ओ एम ओ की एनर्जी कम है, टेट्राहेड्रल की, इसलिए ज्योमेट्री क्या होगी, टेट्राहेड्रल। अगर सात इलेक्ट्रॉन सिस्टम है तो ज्योमेट्री कैसी होगी, टेट्राहेड्रल होगी। अगर मैं एट्थ इलेक्ट्रॉन को ऐड करूं तो आप देख रहे हैं कि किसकी एनर्जी कम है, टेट्राहेड्रल की, इसका मतलब ज्योमेट्री कैसी होगी, टेट्राहेड्रल। तो हम जिस्ट क्या कह सकते हैं कि अगर हमारे पास ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं जिनमें एट वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, for example B H four minus, C H four, N H four plus, तो इनकी ज्योमेट्री कैसी होगी, पिरामिडल। अभी आपने देखा अगर एक इलेक्ट्रॉन सिस्टम है तो सॉरी पिरामिडल नहीं, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगी। अगर एक एट इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, आपने देखा एन एच फोर प्लस कैसा होता है, टेट्राहेड्रल होता है शेप में। क्यों होता है, क्योंकि Walsh Diagram से हम इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। और अगर कोई मॉलिक्यूल जो है वो सिक्स इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, फॉर एग्जांपल ये सब थियोरेटिकल मॉलिक्यूल्स हैं, तो ये मॉलिक्यूल्स का शेप कैसा होगा, स्क्वायर प्लेनर होना चाहिए। तो अगर हम जिस्ट देखेंगे तो हम ये देखेंगे अगर इलेक्ट्रॉन्स का नंबर वन से सिक्स है तो स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री होती है, क्योंकि एच ओ एम ओ की एनर्जी किसकी कम होती है, स्क्वायर प्लेनर की। अगर इलेक्ट्रॉन सेवन टू एट होते हैं तो उसकी ज्योमेट्री कैसी होती है, टेट्राहेड्रल, क्योंकि वहां पर टेट्राहेड्रल के एच ओ एम ओ की एनर्जी क्या होती है, कम होती है। ओके।
कैसे if we conclude this lecture, आपने देखा बच्चों कि पहले हमने ज्योमेट्री डिसाइड की कि अगर AH4 मॉलिक्यूल है इसकी दो तरीके की ज्योमेट्री होगी, tetrahedral and square planar. Then we had decided their point groups, और जब हम पॉइंट ग्रुप मिल गए तो हमको क्या मिल गया, यहाँ से irreducible representation and character table. वहां से हमें पता लगा कि कितने तरीके के साल्क पॉसिबल हैं। दोनों के केस में चार तरीके के साल्क पॉसिबल हैं। टेट्राहेड्रल में ये A one and T two है, जबकि स्क्वायर प्लेनर में ये क्या थे, A one G, P one G and E U. Okay, जब हमें ये पता चल गया then we had arranged the energy of these molecular, तो यहाँ जो ग्रुप ऑर्बिटल बने उन्होंने क्या बनाए, molecular orbital with the when they uh, combine with the central uh, जो metal orbitals, they form molecular orbitals, and then we had arranged the energy of these molecular orbitals in the increasing order. Then we had uh, calculated, we had uh, assigned uh, the, the, uh, the uh, symmetry to the group orbitals of the square planar complex, and then we had uh, formed the uh, molecular orbitals that are formed by the linear combination of क्या है बेटा, these uh, atomic orbitals of the central atom and the group orbitals of the ligand, they combine and they will form the different kind of molecular orbitals. And then we had arranged these molecular orbitals in the order of increasing energy, and then we had formed, we had drawn a Walsh diagram, that is a correlation diagram of tetrahedral and square planar geometries, which are the extreme limiting structures of AH4 molecule. And then we had correlated the molecular orbitals energy of these two limiting structures, and then we uh, can just uh, uh, fill the electrons in these molecular orbitals and find the structure by seeing the HOMO which is having the lower energy. फिर हम क्या करेंगे कि जो HOMO की एनर्जी कम होगी वही ज्योमेट्री हम उस मॉलिक्यूल को देंगे। और फाइनली हमने जिस देखा कि अगर वन से सिक्स वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो ज्योमेट्री स्क्वायर प्लेनर होगी, अगर सेवन और एट इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो ज्योमेट्री कैसी होगी, सेवन एट में टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगी। So this is all about the Walsh diagram of AH4 type of molecule. So thank you very much.